नमस्कार मित्रों, मैं अतुल आप सभी का आपके online YouTube channel Learn With Focus पे बहुत बहुत स्वागत करता हूं। मित्रों, आज आप देख रहे हो कि हमको हमारे हमारा ज़्यादा उत्साह है। वो उत्साह इसलिए है कि आप लोगों के अपार प्रेम और स्नेह की बदौलत हमारे यूट्यूब चैनल ने एक नया मुकाम हासिल कर लिया है, ठीक है। और हम इसी मुकाम को ध्यान में रखते हुए आपके स्नेह और प्यार की बदौलत आपके लिए अब कुछ अच्छा और लेके आएंगे। इसी संदर्भ में जो हम लोग ग्रामीण परिवेश या ग्राम समाज जिसको कहते हैं, उसकी जो पाँच सौ प्रश्नों की श्रृंखला चला रहे थे, उसमें आज ये आपका प्रैक्टिस सेट आपका फोर है। इस प्रैक्टिस सेट को फोर को हम लोग पच्चीस क्वेश्चन को आठ मिनट में देखने की कोशिश करेंगे। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए हम लोग वीडियो को शुरुआत करते हैं। हाँ, यदि आप चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को हमारे आप सब्सक्राइब कर लेंगे और वीडियो को अपने मित्रों में ज़रूर शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा आप क्या करेंगे, लाइक करेंगे। तो चलिए पहला क्वेश्चन से हम लोग स्टार्ट करते हैं। वह व्यवस्थित प्रविधि जिसमें अनुसंधानकर्ता संबंधित व्यक्ति या व्यक्तियों से मिलकर से स्वयं मिलकर बातचीत करके एवं उत्तर प्रत्युत्तर द्वारा किसी विषय के बारे में वास्तविक ज्ञान प्राप्त करने का प्रयास करता है, क्या कहलाता है? तो ये आपका प्रतिवेदन कहलाता है। सॉरी, नॉट प्रतिवेदन, इस, इसको हम लोग क्या कहते हैं, सर्वेक्षण। जिस प्रश्नावली में प्रत्येक प्रश्न के आगे उत्तरों के अनेक विकल्प होते हैं तथा सूचनादाता को उन्हीं में से एक का चुनाव करना होता है, तब ऐसी प्रश्नावली को हम लोग क्या कहते हैं? इस प्रकार की जो प्रश्नावली है, इस प्रकार की प्रश्नावली को हम लोग बंद प्रश्नावली कहते हैं। अगला हम लोग देखते हैं, आधुनिकीकरण ने मानव जीवन के किस दृष्टिकोण कहा गया, किस दृष्टिकोण में परिवर्तन किया है? तो सब आप जानते होंगे, इसने आपके जातिगत दृष्टिकोण इसमें भी परिवर्तन किया है, धार्मिक दृष्टिकोण इसमें भी परिवर्तन किया है, सांस्कृतिक दृष्टिकोण इसमें भी परिवर्तन किया है। यानी इसका जो ऑप्शन हो ऑप्शन नंबर डी, ये सभी। आगे हम लोग बात करते हैं, संयुक्त परिवार की संपत्ति के उत्तराधिकार से संबंधित दाय भाग नियम को किसने प्रतिपादित किया था? तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसके बारे में पहले भी बताया जा चुका है कि जो दाय भाग नियम है उसको किसने प्रतिपादित किया था, आपके जीमूत वाहन ने। पांचवा क्वेश्चन देखते हैं। जब आपने देखा होगा कि कोरोना भारत में लगा हुआ था तो उस समय जो आर्थिक गतिविधियां थी बहुत स्लो पड़ गई थी। इसी के संदर्भ में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा 12 मई 2020 को आत्मनिर्भर भारत अभियान की घोषणा की। इसके तहत कितनी राशि की विशेष आर्थिक पैकेज की घोषणा की गई थी? तो ये था आपका जो आर्थिक विशेष पैकेज, वो आपके 20 लाख करोड़। राजीव गांधी विद्युतीकरण योजना को किस वर्ष दीनदयाल उपाध्याय ग्राम ज्योति योजना में विलय कर दिया गया? तो इसका जो ऑप्शन सही होगा सही होगा 2014। देखिए कुछ योजनाओं को हम लोग फटाफट रिवीजन कर लेते हैं। जैसे आपका स्वच्छ भारत अभियान, इसकी शुरुआत 2014 में हुई थी। आपने देखा होगा उज्ज्वला योजना, उज्ज्वला योजना की शुरुआत 1 मई 2016 को, सोलह को हुई थी। ठीक है, जनधन योजना की शुरुआत, इसकी भी शुरुआत 2014 में हुई थी। प्रधानमंत्री आवास योजना, प्रधानमंत्री आवास योजना की भी शुरुआत 2015 में हुई थी। नहीं नहीं 2015 में, हाँ ठीक है। इसी प्रकार प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण शहरी दोनों की शुरुआत 2015 में हुई थी। ठीक है, मिड डे मील जो है, मिड डे मील की शुरुआत उन्नीस सौ पंचानवे में हुई थी। हालांकि इसका जो अब नाम बदलकर पीएम पोषण योजना कर दिया गया है। आगे हम लोग बात करते हैं राजीव गांधी, ये आपका हो गया सातवां नंबर। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अंतर्गत संचालित कार्यक्रम मिशन इंद्रधनुष का क्या उद्देश्य है? तो मिशन इंद्रधनुष का जो उद्देश्य वर्ष 2020 तक टीकाकरण के लक्ष्य को 90 प्रतिशत तक प्राप्त करना। National health profile report, national health profile report 2019 के अनुसार ग्रामीण क्षेत्रों में कितने मरीजों पर एक बेड है? तो आप देखेंगे इकतीस सौ मरीजों पे एक बेड है। नवा क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, मनरेगा योजना में केंद्र सरकार द्वारा तथा राज्य सरकार के बीच मजदूरी वित्त का आवंटन किस अनुपात में किया जाता है? यानी केंद्र सरकार और राज्य सरकार जो मजदूरी आवंटन करती है वो किस अनुपात में करती है? तो इसका अनुपात जो है आपका ऑप्शन नंबर सी नब्बे अनुपात दस। संपूर्ण बीमा ग्राम योजना किस वर्ष आरंभ की गई, जिसका उद्देश्य संपूर्ण बीमा ग्राम के लिए चिन्हित गांव के सभी आवासों को कवर करना है? तो जो यह योजना है 2017 में शुरू की गई। ग्रामीण अर्थव्यवस्था में संस्थागत सुधारों का घटक कौन सा है? अब संस्थागत सुधार वो ऐसे सुधार होते हैं जो एक संस्था के माध्यम से किए जाते हैं। तो इसमें जो होगा वो होगा आपके भूधारण की व्यवस्था।
अगला देखते हैं, निम्न में से कौन सा आधुनिक कृषि यंत्र नहीं है? तो आप देखेंगे थ्रेसर है, हार्वेस्टर है, ट्रैक्टर है, लेकिन बैल हल ये आधुनिक कृषि यंत्र नहीं है। प्रधानमंत्री किसान संपदा योजना का मुख्य उद्देश्य क्या है? आप जानते हैं कि यह भी एक महत्वपूर्ण योजना है। तो इसका जो ऑप्शन होगा, ऑप्शन नंबर सी, कृषि उत्पादों की बर्बादी को रोकना। भूमि सुधार हेतु कानून बनाने की शक्ति किसके पास है? ठीक है, तो भूमि सुधार हेतु कानून बनाने की जो शक्ति है वो आपके राज्य सरकार के पास है। गाँवों में भू राजस्व वसूली का कार्य किसके द्वारा किया जाता है? तो भू राजस्व वसूली का कार्य जो है वो आपके पटवारी द्वारा किया जाता है। पटवारी शब्द का शुभारंभ है वो शेरशाह सूरी के समय से किया गया था। हालाँकि बाद में इसमें चेंजेस किए गए और चौधरी चरण सिंह जिन्हें किसानों का मसीहा कहा जाता है, उन्होंने पटवारी शब्द को हटाकर लेखपाल शब्द को प्रचलित किया और उस उन, उनके इस परिवर्तन के फलस्वरूप बीस हजार तत्कालीन जो लेखपाल उन्होंने इस्तीफा सौंप दिया था। किसी गांव के भूखंडों को एक विशिष्ट क्रमांक से दर्शाने वाला लेखा लेख वाले वाला मानचित्र क्या कहलाता है? तो ये आपका क्या होता है? खसरा। खसरा में आप जानते होंगे कितने खाने होते हैं। खसरा में 21 22 कंप्यूटरीकृत होने के पहले, कंप्यूटरीकृत होने के बाद में आपके 46 हो गए। खतौनी में 13 होते हैं। निम्नलिखित में से किस उपकरण का प्रयोग भूमापन में नहीं किया जाता है? तो देखिए इसमें क्या होगा, जरीब का भी किया जाता है, कंपास का भी किया जाता है, थियोलाइट का किया जाता है, लेकिन बैरोमीटर का प्रयोग हम लोग नहीं करते हैं। देखिए चीज़ों को हम लोग बहुत ज़्यादा डिटेल में लेके नहीं चल रहे हैं, बस उतना ही लेके चल रहे हैं जितना आपको ज़रूरत है। भारतीय समाज ग्रामीण समाज को बांटा जा सकता है मुख्यतया जनजातीय समाज और कृषक समाज में। 19 उत्तर प्रदेश के किस नग, नगर को सुरमा नगरी के नाम से जाना जाता है? तो आपने नाम, आपने इससे संबंधित गाना भी सुना होगा। तो इसका जो आंसर होगा वो आंसर होगा option number B, Bareilly, Surma नगरी। उत्तर प्रदेश का कौन सा जिला दरी निर्माण के लिए, दरी निर्माण उद्योग के लिए फेमस है? तो आप जानते होंगे मिर्जापुर। वर्ष 2019 में केंद्रीय खाद्य व प्रसंस्करण मंत्री ने उत्तर प्रदेश के किस स्थान पर मेगा फूड पार्क की आधारशिला रखी थी? तो उस समय मेगा फूड पार्क की जो आधारशिला है वो आपके मथुरा में रखी गई थी। उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक मूंगफली उत्पादक जिला कौन सा है? तो सर्वाधिक जो मूंगफली उत्पादक जिला है वो आपका झांसी है। ठीक है, अगला देखते हैं, उत्तर प्रदेश में दुग्ध पदार्थों का व्यवसाय किस ट्रेडमार्क के तहत किया जाता है? तो आप सब जानते होंगे ये आपका है पराग। खलिहान अग्नि दुर्घटना सहायता योजना के तहत उत्तर प्रदेश में न्यूनतम धनराशि कितनी प्रदान की जाती है? तो इसका जो ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर डी सात हज़ार पाँच सौ। अब ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन देख लेते हैं। संविधान के तिहत्तरवें संशोधन द्वारा सुझाए गए लक्षणों में कौन सा गलत है? पंचायतों का पाँच वर्ष का अनिश्चित कार्यकाल होगा और यदि इसे अवधि से पहले भंग किया जाता है तो छह माह के भीतर नए चुनाव कराना आवश्यक है। बिल्कुल सही। कौन गलत है? पंचायतों का चुनाव राज्य के चुनाव आयोग द्वारा कराया जाता है, बिल्कुल सही है। कमजोर वर्गों तथा महिलाओं के लिए अनिवार्य रूप से सीटें आरक्षित की गई, ये भी सही है। वित्त की व्यवस्था नीति आयोग की सिफारिश पे किया जाता है, ये बिल्कुल सही है। वित्त की जो व्यवस्था होती है वो आपके राज्य वित्त आयोग के संदर्भ में की जाती थी। ठीक है, ये तो आपका प्रैक्टिस सेट चार। अभी तक आप लोगों को सौ प्रश्नों की श्रृंखला करा दी जा चुकी है। यदि आप वीडियो पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।